उत्रकंड में पिछले कई दिनों से बारिश का सिलसिला जारी है वहीं चमूली जिले में भी इसका असर देखने को मिल रहा है ताजा मामला बदरीनाथ नेशनल हाईवे का है जहां चमोली और छिनका के बीच पहाड़ी गिरने से बदरीनाथ नेशनल हाईवे बाधित हो गया जहां हजारों की संख्या में रहगीर फसे हुए है हालात यह है कि मुसाफिरों को पानी पीने तक के लिए नहीं मिल पा रहा है जिससे इन लोगों को मुसीवतों का सामना करना पड़ रहा है वही अभी भी चमोली जले में 31 लिंग मोटर मार्क बंद पड़ी हुए हैं जिनको खोलने का काम जारी है चमोली से नीरच कंडारी की रिपोर्ट